आज प्रथम समुल्लास पूरा हो जाएगा। लास्ट टाइम हमने कंक्लूड कर दिया था सौ नाम। ये शतनाम परमेश्वर के लिखे हैं, परंतु इनसे भिन्न भी परमात्मा के असंख्य नाम। तो इस तरह स्वामी जी ने सौ नामों का यहाँ एनालाइज किया और इस तरह परमात्मा के इन्नुमरस बहुत सारे नाम हो सकते हैं। जैसे परमेश्वर के अनंत गुण, इन्फिनिट गुण, कर्म, स्वभाव हैं, वैसे उनके नाम भी अनंत, एंडलेस हो सकते हैं। इनमें से प्रत्येक गुण और कर्म स्वभाव के हिसाब से एक एक नाम भी हो सकता है। मेरा लिखना समुद्र के समान बिंदुवत है। परमात्मा के इतने सारे गुण हैं, वो वो समुद्र की तरह है, और मेरी जो लिख जो मैं लिख रहा हूँ just one drop of water in the ocean, है ना, समुद्र में एक ड्रॉप ऑफ वाटर की तरह। क्योंकि वेदादि शास्त्रों में परमात्मा के असंख्य गुण, कर्म, स्वभाव व्याख्यात किए हैं, उनको पढ़ने पढ़ाने से बोध हो सकता। जब हम वेद आदि, वेद, Upanishad, दर्शन आदि शास्त्रों को पढ़ते हैं तो हमें परमात्मा के वो अनगिनत, है ना, अनकाउंटेबल जो गुण, कर्म, स्वभाव है वो हमें जानने को मिलेगा। अन्य पदार्थों का ज्ञान भी उन्हीं को पूरा होता है जो वेदादि शास्त्रों को पढ़ते हैं। और जो वेद आदि शास्त्रों को पढ़ते लिखते हैं उनको न केवल परमात्मा, बाकी चीजों के बारे में भी अच्छा ज्ञान हो जाए। तो यहाँ तक परमात्मा के जो सौ नाम है उसकी जो व्याख्या है या जो एक्सप्लेनेशन है वो पूरा होता है। अब एक और टॉपिक के साथ पूरा करेंगे। जैसे अन्य ग्रंथकार लोग आदि, मध्य और अंत में Mangalacharan करते हैं, वैसे आपने कुछ भी ना लिखा ना किया। अभी Mangalacharan क्या होता है? <clears throat> तो नॉर्मली जब भी कोई राइटर कुछ लिखता है, ये संस्कृत लिटरेचर में दिखता है, और आगे जा करके इवन जो लोक भाषा में भारत की जो मॉडर्न इंडियन लैंग्वेजेस है उनमें भी जो पुराने लिटरेचर लिखे गए उस वो शुरुआत होती है किसी देवी देवता का वंदना या स्तुति से, उसी को Mangalacharan कहते हैं।
आ, जैसे बहुत सारे लोग जो प्रवचन करते हैं या कोई टॉक देते हैं तो शुरू में कोई भगवान की स्तुति वगैरह करते हैं। तो मिडिएवल एज में, मध्य युग में ये परंपरा ज्यादा जोर पकड़ी और ऐसा कहा गया कि आ, किसी भी ग्रंथ के बिगिनिंग में, आदि में, अंत मतलब एंड में और मध्य मतलब बीच में, तीन जगह कम से कम Mangalacharan लिखना चाहिए या बोलना चाहिए। तो ये ट्रेडिशन, नया ट्रेडिशन पर मोस्ट ऑफ लिटरेचर में फॉलो करते हैं। तो स्वामी जी उसी Mangalacharan पर बात करते हैं कि पूर्व पक्ष ने पूछा कि आपने इस तरह के Mangalacharan वाला फार्मूला क्यों नहीं अपनाया? तो स्वामी जी लिखते हैं, ऐसा हमको करना योग्य नहीं, हमें ये इस तरह की करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जो आदि मतलब बिगिनिंग में, मध्य मतलब मिडिल में, अंत मतलब एंड में मंगल करेगा तो उसके ग्रंथ में आदि, मध्य, मध्य तथा अंत के बीच में जो कुछ लिखा होगा वो अमंगल होगा। आप Mangalacharan क्यों लिखते हैं? ये सब शुभ हो, अच्छा हो, इसी भाव के साथ आप कोई Mangalacharan लिखते हैं या Mangalacharan बोलते हैं। और नियम है कि स्टार्टिंग में, एंड में और बीच में। तो स्टार्टिंग, एंड और बीच में अगर Mangalacharan करने से मंगल होता है, Mangalacharan मतलब बेनेडिक्शन है ना, तो तो जो बीच में रह गया तो फिर वहां मंगल होगा। ऐसा नहीं होता है। Mangalacharan लिखो ना लिखो, उससे आपकी ग्रंथों में ना अमंगल ना मंगल होता है। ये जस्ट एक ट्रेडिशन है। इसीलिए स्वामी जी कोट कर रहे हैं सांख्य दर्शन की पांच पंचम अध्याय के पहला सूत्र, मंगलाचरणम शिष्टाचारात फल दर्शनात् श्रुति श्रुतितश्चेति। ये जो Mangalacharan होता है वो शिष्ट आचरण से, शिष्ट आचरण अर्थात जो एक सिविलाइज्ड बिहेवियर है या जो राइटस बिहेवियर है, धार्मिक व्यवहार है, फल दर्शनात्, और उस ग्रंथ का या जो भी काम आप कर रहे हैं उसकी क्या रिजल्ट है उसको आइडेंटिफाई करने से, श्रुतितश्चेति, और श्रुति अर्थात वेद वाक्यों के द्वारा ही बेनेडिक्शन हो सकता है।
इसका अभिप्राय है जो न्याय मतलब जस्टिस, पक्षपात रहित, इम्पार्शियल, सत्य सच ऑनेस्ट, वेदोक्त ईश्वर की आज्ञा है। वेद के माध्यम से ईश्वर ने जो आज्ञा या उपदेश दिया है उसी का एज it is हर जगह हमेशा आचरण करना ही Mangalacharan कहलाता है। अर्थात आपके लाइफ में मंगल आचरण, मंगल व्यवहार, अच्छा सब कुछ तभी होगा जब आप अपने लाइफ में जस्ट, न्यायपूर्ण, इम्पार्शियल, सच्चे, परमात्मा के द्वारा बताए गए बातें जो वेदों में उसको ठीक ठीक पालन करें, तभी आपके लाइफ में, आपके काम में, आपके बुक में, आपके ज्ञान में मंगल होगा। ग्रंथ के आरंभ से लेकर समाप्ति पर्यंत सत्याचार का ही कहना करना Mangalacharan है। तो from the beginning of the book till the end, ग्रंथ के आरंभ से लेकर अंत तक जब आप ऑनेस्ट रहते हो, जो कुछ लिख रहे हो फैक्चुअल लिख रहे हो, तथ्य के बेस पर लिख रहे हो, विदाउट बीइंग बायस्ड लिख रहे हो, लोगों की कल्याण के लिए लिख रहे हो, तो वो अपने आप Mangalacharan हो गया। न कि कहीं मंगल और कहीं अमंगल लिखना, न कि कहीं अपनी मर्जी से अच्छा कहीं अपनी मर्जी से बुरा लिख दिया, उससे कोई मंगल नहीं होता। देखिए महाशय महर्षियों के लेख, मतलब हमारे जो पुराने ऋषि मुनि है वो कैसे लिखते हैं। यानी अनवद्यानि कर्माणि तानि सेवितव्यानि नो इतराणि। तैत्तिरीय Upanishad का एक ग्यारह का ये वचन है, जिसमें गुरु शिष्य को कहता है, जब वो ग्रेजुएशन सेरेमनी या कन्वोकेशन होता है, तब गुरु शिष्य को बहुत सारे उपदेश देता है। तो बहुत सारे उपदेशों में ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग उपदेश है। क्या है? यानी अनवद्यानि कर्माणि तानि सेवितव्यानि, जो अच्छी अनकंडमनेबल, ऐसा काम जिसकी निंदा कभी ना होता हो, ऐसा काम जिसकी बुराई नहीं होती हो, ऐसे ही कामों को हमेशा तुम्हें करनी चाहिए। नो इतराणी, दूसरे अर्थात जो निंदनीय है, जो स्क्रूटिनेबल है, कंडमेबल है, ऐसा काम नहीं करना चाहिए। जो धार्मिक है वही काम करना चाहिए, जो मेरिटस नहीं, राइटस नहीं, जो एथिकल नहीं, जो इमोरल है, ऐसा काम नहीं करना चाहिए। इसी से मंगल होता है। इसीलिए जो आधुनिक ग्रंथ या टीकाकारों के श्री गणेशाय नमः, सीतारामाभ्याम नमः, राधा कृष्णाभ्याम नमः, गुरुचरणाविंदा, चलिए मैं इसको आने से पहले थोड़ी समझा दूं। तो जैसे जैसे जो मॉडर्न एज में या मिडिएवल एज से पिछले 500-700 साल से कोई कोई भी कोई कुछ भी ग्रंथ लिखता है या भाष्य या कमेंट्री लिखता है तो वो स्टार्ट करता है ऐसे ही कुछ शब्दों से, Mangalacharan के रूप में। और उन शब्द वाक्यों को ध्यान से देखिएगा। श्री गणेशाय नमः, है ना। इवन आपकी जो शादी ब्याह के कार्ड वगैरह भी छपते हैं उसमें भी इन्हीं में से कोई होता है। गणेशाय नमः, सीतारामाभ्याम नमः, राधा कृष्णाभ्याम नमः, गुरु चरणारविंदाभ्याम नमः, गुरु चरण कमल को वंदन है, हनुमते नमः मतलब हनुमान को नमन हो, दुर्गा ये नमः, वटुका देव वटुकाय नमः, वटुक देव, भैरवाय नमः, ये तंत्र की देवता, सरस्वत्यै नमः, नारायणाय नमः इत्यादि लेख लिखने में आते। इनको बुद्धिमान लोग वेद और शास्त्रों से विरुद्ध होने से मिथ्या ही समझते हैं, क्योंकि वेद और ऋषि मुनियों के ग्रंथों में कहीं ऐसा Mangalacharan देखने में नहीं आता। आर्ष ग्रंथों में तो ओम तथा अथ शब्द तो देखने में आता। तो अब ये केवल बुक्स में नहीं, इवन आप कोई इनविटेशन कार्ड छापते हैं विवाह के, जनेऊ के, गृह प्रवेश के, आ, या कोई कोई बुक लिखता है, कोई मंदिर का या कहीं धार्मिक संस्था का कोई ब्रोशर या कुछ भी छपता है, आप नोट करेंगे उसके ऊपर इसी तरह के शब्द होता है। गणेशा, ओम गणेशाय नमः, ओम सरस्वत्यै नमः इत्यादि इत्यादि। तो अब ये एक नई फेनोमेना है, एक नया स्टाइल, नए चीज बाद में अपनाए गए। प्राचीन काल में जो ग्रंथ शुरू होते थे वो होते थे ओम से या अथ से। ओम परमात्मा का नाम है, तो परमात्मा का नाम लेकर शुरू करो तो समझ में आता है। या अथ एक ऋषि मुनियों का एक स्टाइल रहा अथ शब्द से। अथ क्या है अभी समझेंगे, पर वो सब हटा करके अपने अपने संप्रदाय जो लोक मनुष्य निर्मित जो मैन मेड Religion बनाया गया, मैन मेड गॉड एस्टैब्लिश किया गया, मनुष्य के द्वारा एस्टैब्लिश किए गए जो भगवान, जो पौराणिक कैरेक्टर्स या तंत्र के कैरेक्टर को को एस्टैब्लिश कर गया, उनके नाम पर आप शुरू करते हो। और बहुत सारे लोग तो वो भी नहीं करते हैं, गुरुदेव गुरवे नमः, गुरु पादुका चरण, गुरु चरणारविंदेभ्य नमः, अर्थात गुरुओं की वंदना करके स्टार्ट कर। ये जो अवक्षय है, ये जो डिकेइंग नेचर ऑफ Religion है, ये हमें कहीं लेकर नहीं जाता। हमने परमात्मा की भक्ति करना छोड़ दी, हर जगह हमने छोड़ दी। अब स्वामी जी दिखा रहे हैं, ये आपको भी देखने की जरूरत है। जो हमारे पुराने लिटरेचर हैं, उन पुराने लिटरेचर की शुरुआत कैसी होती थी? या तो ओंकार से या अथ शब्द से। अथ ये व्याकरण महाभाष्य का है, अथ शब्दानुशासनम, अथ इत्ययं शब्दो अधिकारार्थः प्रयुज्यते। ये अथ क्या होता है? अथ का मतलब होता है हियर आफ्टर, यहां से मैं इस ग्रंथ की शुरुआत करता हूं। This is the beginning point, beginning point of Yoga Shastra, beginning point of Brahma Sutra आदि आदि आदि। या कोई Om लिख के करता था। इसके अलावा कोई गणेशाय, सरस्वती, भैरवाय, गुरवे, इस तरह के जो अंधाधुंध सेंसलेस देवी देवताओं के नाम पर हमारे यहाँ कभी कोई ऋषि मुनि ग्रंथ रचित नहीं किया गया। तो कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहला ये व्याकरण का ग्रंथ है, अथा शब्दानुशासनम। व्याकरण महाभाष्य में महर्षि पतंजलि स्टार्ट करते हैं। अथ इसके बाद शब्द की चर्चा या डिस्कशन अबाउट वर्ड हम कर रहे हैं। इसी तरह जब आप मीमांसा दर्शन पढ़ते हैं, वो स्टार्ट होता है अथा तो धर्म जिज्ञासा। यहां से आगे धर्म की जिज्ञासा की जा रही है। जिज्ञासा का अर्थ होता है जानने की इच्छा, क्यूरियोसिटी। अब यहां से धर्म को जानने की इच्छा की बात होती है। धर्म क्या है वो हम आगे चर्चा करेंगे। तो वहां मीमांसा दर्शन के आचार्य लिखते हैं, अथ इति आनंतर्ये वेदाध्ययनानंतर। अथ शब्द का दो दो अर्थ है, बहुत सारे अर्थ हैं। उनमें एक अर्थ तो ये हुआ कि हियर आफ्टर, यहां से शुरू हो रहा है something. Naturally this is the best way to start any book. कोई भी ग्रंथ लिखने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है। और अथ शब्द का दूसरा अर्थ है इसके इसके बाद, किसके बाद? इससे पहले कुछ हुआ है उसके बाद। जैसे मीमांसा दर्शन का कहना है, जब आपने वेद को ठीक ठीक पढ़ लिया, वेदों को पढ़ने के बाद जो कंफ्यूजन तुम्हारे मन में आए, जिस तरह के डिलेमा या डाउट्स आए, डाउट्स को क्लियर करने के लिए ये मीमांसा दर्शन ग्रंथ लिखा जा रहा है। मतलब मीमांसा को पढ़ने से पहले आपको वेद वगैरह को पढ़ लेना जरूरी है। इसी तरह अथा तो धर्मम व्याख्यास्यामः, ये वैशेषिक दर्शन का है। अगेन ये भी शुरुआत होती है अथ। अब यहां से हम धर्म की व्याख्या करेंगे, इंटरप्रेट करेंगे, एक्सपोज करेंगे। योग दर्शन, पतंजलि का योग सूत्र, अथ योगानुशासनम। इसके बाद से योग की चर्चा या योग की शास्त्र, योग के बारे में डिस्कशन होगा। इसी तरह सांख्य दर्शन, अथ त्रिविध दुख अत्यंत निवृत्तिर अत्यंत पुरुषार्थ सांसारिक विषय भोगानंतरम त्रिविध दुखात्यंत निवृत्त्यर्थ प्रयत्न कर्तव्य। ये सांख्य शास्त्र शुरू होता है क्या? इसके बाद, किसके बाद? जब तुमने संसार की चीजों को भोग लिया, एंजॉय कर लिया, और संसार की चीजों को भोगते भोगते तुम्हें त्रिविध दुख मिला, तीन तरह के दुख तुम्हें मिले। तीन तरह के दुख जानते हैं ना, आधिभौतिक, आध्यात्मिक और आधिदैविक। तो आधिभौतिक क्या है? तो जो भूतों के द्वारा, जो मटेरियल चीजों के कारण से जो हमें कष्ट या दुख या पेन होता है, एक्सीडेंट होता है, पत्थर गिर जाता है, किसी व्यक्ति ने घर तोड़ फोड़ कर दिया, चोर बदमाश आ गए, फैमिली में जो प्रॉब्लम होता है, रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम होता है, गिर गए, चोट लग गया, ये सब चीजें जो होते हैं ये मटेरियल चीजों से रिलेटेड होने से जो दुख होता है, इसको आधिभौतिक दुख कहते हैं। दूसरा है आधिदैविक दुख, जो दुख देवताओं के कारण होता है। देवता कौन है? जो नेचुरल एलिमेंट्स हैं, जैसे सुनामी आती है, जैसे अर्थक्वेक आता है, जैसे थंडरस्टॉर्म होता है, जैसे आपकी तूफान आता है, है ना, कहीं आग लग जाता है, तो उसके कारण जो जो हमें दुख या कष्ट या परेशानियां होती हैं, बाढ़ आती है, फ्लड आता है, कोल्ड स्टॉर्म आता है, तो इस तरह के जो नेचुरल कैलामिटी है जो हमारे कंट्रोल में नहीं है, उनके कारण जो हमें दुख या सफरिंग या पेन होता है, उसको कहते हैं आधि दैविक दुख। तीसरा है आध्यात्मिक, जो सेल्फ के कारण, खुद के कारण होता है। जैसे हमारे फिजिकल मेंटल प्रॉब्लम है, हमारा डिप्रेशन है, एंजाइटी है, फिजिकली जो हमारी बीमारियां है, या वो प्रॉब्लम जो गुस्सा, लालच, एनवी, ईर्ष्या, जेलेसी, एंगर, लस्ट, लव, इन सब चीजों के कारण जो हमें सफरिंग भोगना पड़ता है, ये सब चीजें आध्यात्मिक दुख।
जिसमें सेल्फ ही काज है। तो लाइफ में तीन तरह के दुख को हम जितने भी दुख होते हैं उनको तीन तरह से क्लासिफाई किया गया कि ये तीन तरह के दुख होते हैं। इसीलिए आप देखते हैं कि हम हमारे यहाँ एक ट्रेडिशन है, हर बात पर तीन बार शांति बोलनी है ना, शांति शांति शांति। वो क्यों बोली जाती है? शांति का अर्थ ही होता है दुख का शमन, अर्थात दुख को इरेडिकेट करना। जब आपका दुख इरेडिकेटेड हो जाए, जब दुख आपका अच्छी तरह दूर चला जाए, तो जो स्टेट बनेगा उसको शांति बोलते हैं। The absence of suffering, absence of pain, that is called shanti. और तीन बार क्यों बोलते हैं? क्योंकि तीनों दुख तीनों तरह के दुख होते हैं। एक दुख दूर होने से शांति नहीं मिलने वाली। सपोज आप बीमार नहीं है पर एक्सीडेंट हो गया, अब एक्सीडेंट भी नहीं, बीमार भी नहीं, पर आपकी जेलेसी के कारण आपको रात को नींद नहीं आती है, गुस्से के कारण आप परेशान है। अगर वो भी नहीं तो जी बाढ़ आ गया, घर टूट गया। तो ये जो तीनों तरह के प्रॉब्लम है उससे छुटकारा मिलने के लिए जो जो विश है, जो डिजायर है, इसलिए हम तीन बार शांति बोलते हैं कि मुझे आदि भाई आदि दैविक दुख से छुटकारा मिले, मुझे आदि भौतिक दुख से छुटकारा मिले और मुझे आध्यात्मिक दुख से छुटकारा मिले। तो तीन तरह के दुखों से छुट्टी मिले, तो इसीलिए हम तीन बार शांति शांति बोलते हैं। तो ये जो सांख्य दर्शन की बिगिनिंग होती है इसी से। अतः इसके बाद हम जो चर्चा करेंगे कि तीन तरह के दुखों का निवृत्ति, तीन तरह के दुखों का नाश हम कैसे कर सकते हैं, उस पर हम जिस जिस दर्शन शास्त्र में, जिस फिलोसॉफी में डिस्कशन करेंगे उसी का नाम सांख्य दर्शन है। तो ये भी स्टार्ट होती है कौन से वर्ड से? अथ शब्द से, अथ त्रिविध दुख। इसी तरह ब्रह्म सूत्र वेदांत जो आजकल हमारी क्लास चल रही है, अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। अब यहाँ के इसके बाद ब्रह्म अर्थात परमात्मा की जिज्ञासा जानने की इच्छा या क्यूरियोसिटी शुरू होती है। ब्रह्म क्या है, कैसा है, क्या नहीं है, कैसा नहीं है, इन सब चीजों पर डिस्कशन होता है। चतुष्टय साधन संपत्ति अनंतरम ब्रह्म जिज्ञास्यम, चार तरह के जो साधन है उसको प्रैक्टिस कर लेने पर ब्रह्म की जिज्ञासा होती।
ये तो हुआ अथ शब्द से। इसी तरह छांदोग्य Upanishad में स्टार्ट होती है कहां से? ओम शब्द से। ओम इत्येतदक्षरमुद्गीतमुपासित, और ओम उसका पहला शब्द है। ओमकार परमात्मा का नाम है। ओम अक्षर से छांदोग्य शब्द से छांदोग्य Upanishad शुरू होता है। इसी तरह मांडुक्य Upanishad, ओम इति एतदक्षरमिदं सर्वं तस्योपव्याख्यानम। ओम वो जो अक्षर है वो सब कुछ है, सारा संसार उसी की ही एक्सपोजिशन या उसी की एक्सप्लेनेशन है। तो इस तरह ऐसे ही अन्य ऋषि मुनियों के ग्रंथों में भी ओमकार या अथ शब्द से ही कोई बुक स्टार्ट होता है। वैसे ही अग्नि, ईट, अग्नि, ये त्रिसप्ताह पर्यंती, ये शब्द चार वेदों के आदि में लिखे। इवन जो वेद है, वेदों में भी, चार वेदों में भी कहीं भी ये गणेशाय नमः ना, पार्वत्यै नमः, दुर्गायै नमः, गुरुदेवाभ्याम नमः से कोई ग्रंथ स्टार्ट नहीं हुआ। कहां से स्टार्ट हुआ? ऋग्वेद का पहला शब्द है अग्निमीळे पुरोहितम, अग्नि शब्द है, अग्नि। इसी तरह जो यजुर्वेद है उसकी पहला मंत्र है ईशे त्वोर्जे त्वा वायवस्त, इट शब्द है, ईश, इट मतलब अन्न, ग्रेन। इसी तरह जो आपकी सामवेद है वो अग्नि शब्द से शुरू होता है। अग्न आया ही वीतये ए घृणा नो हव्यदातये, तो सामवेद भी अग्नि शब्द से ही शुरू होती है। और जो अथर्ववेद है, जो अथर्ववेद है वो ये त्रिसप्ताह पर्यंति देवा, ये त्रिसप्ताह शब्द से शुरू होता है। तो चारों वेदों में कहीं भी इस तरह के गणेशाय नमः, हरिओम, नारायणाय नमः, इस तरह का कोई शब्द नहीं है। जो वैदिक लोग वेद के आरंभ में Hari om लिखते हैं या पढ़ते हैं, या पौराणिक और तांत्रिक लोगों की मिथ्या कल्पना से सीखते हैं। आजकल एक नई बीमारी चली है, और क्या है, इवन वेद मंत्र से पहले जो हमारे यहाँ ट्रेडिशन थी ओम के साथ शुरू करने की, कोई भी मंत्र बोलो ओम भूर्भुवः स्वः, ओम असतो मा, ओम अग्नि मिले। अब एक नई बीमारी शुरू हो गई हिंदुओं में, क्या अब वो ओम नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? हरि ही ओम भूर्भुवः स्वः। ये हरि तुम कहाँ से खरीद, बाजार से बरो किया, कहाँ से कर्जे में लाए? ये तो कहीं लिखा नहीं है, ना किसी वेद में, ना किसी Upanishad ओं में, ना किसी दर्शन शास्त्रों में, ना किसी पुराणों में, ना किसी महाभारत रामायण में। तुम कहाँ से खरीद के लाए हरि? जबरदस्ती घुसेड़ करके शास्त्रों का रूप बिगाड़ना, शास्त्रों के फॉर्मेट को बिगाड़ा जाता।
खाली इतना नहीं, इवन जो हमारी एक बहुत ही खूबसूरत जो अभिवादन स्टाइल थे, अभिवादन मतलब ग्रीटिंग स्टाइल, जैसे आप वेस्टर्न कल्चर में हाय हेलो है ना, good night, good morning, good evening, इस तरह के ग्रीटिंग स्टाइल है। हमारा जो बहुत ही बहुत ही पावरफुल ग्रीटिंग था वो था नमस्ते, नमस्कार, नमः, प्रणाम, प्रणामामि आदि आदि था। और आज भी इवन इंडिया से, भारत से बाहर पूरी एशियन कॉन्टिनेंट में आप वो चाइनीज देखो, जापानीज देखो, कोरियन देखो, Thai, Vietnam, Cambodia, Malaysia, Indonesia, Philippines, Myanmar, सब ज, जा, सब जगह वो झुक करके अपने बेंड करके हाथ जोड़ के बोलने की, ग्रीटिंग करने की परंपरा। It's a very beautiful tradition. Even western लोग भी जब इस तरह के देखते हैं उनको भी बड़ा अच्छा फील होता है। अब वो भी अब हम हम अब हमारे सोसाइटी में अब वो नमस्ते नमस्कार भी बोलना छोड़ गए। अब हम राधे राधे कहीं कर कर दिए शुरू कर दिया, कहीं जय श्री कृष्ण, कहीं Hari om, कहीं श्री जगन्नाथ, कहीं जय माता दी, कहीं जो बोले सोनिहाल, सत श्री अकाल। मतलब ये कोई ग्रीटिंग है? ये तो रिलीजियस क्या कहेंगे, रिलीजियस उद्घोष है। इसकी ग्रीटिंग से क्या लेन देन है, है ना? अब जैसे ये इस्लाम वाले शुरू कर देते हैं अल्लाह अकबर, अब ये कोई ग्रीटिंग है अल्लाह अकबर? तो आप इसी तरह ये जो सांप्रदायिक शब्दों का यूज करते हो ग्रीटिंग में, वो पूरे के पूरे सिविलाइजेशन और कल्चर को आप डिस्ट्रॉय करते हो। जो आपकी हजार हजार साल की ट्रेडिशन थी उसको अनजाने में आप बर्बाद करते। कितने खूबसूरत मीनिंग के साथ नमस्ते, मैं तुम्हारे लिए नमन करता हूँ, I am I am bowing in front of you, I am respecting you. वो छोटा हो बड़ा हो कोई भी हो, सबके लिए ये होता था। तो क्योंकि हमने नमस्ते नमस्कार अब काम करने लग गए तो अब वो शरीर भी झुकाना भी बंद हो गया। अब भारत में भी आप देखेंगे बच्चे कहाँ अब बेंड करते हैं, इवन खड़े खड़े राम राम जी वाला हाथ ऐसे हिलाते हैं। एक तो ये जो हाथ है ये इस्लाम मुसलमानों की तरह हाथ हिलाते हैं, ये जो झुक, पर आप जाओ, आप आज भी जापान जैसा, जापान कितना prosperous, technically advance, scientifically advance country है, कोरिया कितना एडवांस कंट्री है, चाइना कहाँ एडवांस्ड हो गया, हमारे इवन जो साउथ एशियन कंट्रीज भारत से कितने आगे पहुंच चुके हैं, वियतनाम, थाईलैंड वगैरह। आप वहां जाइए, किसी होटल में जाओ, किसी कंपनी के मीटिंग में जाओ, जहां भी जाएंगे वो, वो अपना सर झुका करके वो करते हैं। कितने खूबसूरत, कितने रेस्पेक्टफुल होता है। ये इंडियन वालों का कहाँ चला गया? क्योंकि हम, हमारे बाबाओं ने, धर्माचार्यों ने हमारे सिविलाइजेशन को बर्बाद करने में बहुत बड़ा रोल अदा किया। हमारी जो ट्रेडिशन थी वो सब खत्म करते जा रहे हैं। कोई ब्रिटिश नहीं खत्म कर रहा है, कोई मुसलमान खत्म नहीं कर रहा है, कोई नेता खत्म नहीं कर रहा है, ये धर्म के ठेके लेने वाले लोगों ने ही खत्म किया है। तो हमारे जो सुंदर अभिवादन है वो भी बर्बाद कर दिया। Hari om, राम राम, राधे राधे, जय श्री कृष्ण की ड्रामा करते करते ये ये हमने खत्म कर दिया। और जो शास्त्र की आ, जो वेद मंत्र या पूजा की आरंभ में ओम बोला जाता था, परमात्मा नाम, उस ओम को भी करप्ट कर दिया Hari om जोड़ के। तो इस तरह के ग्रंथ के आरंभ में और बाकी चीजों में अलग अलग फिक्शनल देवी देवताओं को भी ऐड कर दिया। तो ये सारे नई फेनोमेना है जिसका कोई सेंस नहीं है। यह किंचित मात्र ईश्वर के विषय में लिखा, अब इसके आगे शिक्षा के विषय में लिखा जाएगा। तो इस तरह स्वामी जी ने, स्वामी जी का ये प्रथम समुल्लास जो है वो पूरा होता है, आज पूरा हो गया। हम अगले बार फिर द्वितीय समुल्लास से स्टार्ट करेंगे और द्वितीय समुल्लास में शिक्षा विषय पर डिस्कशन है। ये शिक्षा विषय क्या होता है? शिक्षा मतलब एजुकेशन। तो स्वामी जी का एक पूरा चैप्टर है कि हमारी एजुकेशन कैसी होनी चाहिए। एजुकेशन दो तरह की है ना, एक फॉर्मल, एक इनफॉर्मल। फॉर्मल जो आप स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज में पढ़ते हो, जिसका आ, जिसके कारण आप दुनिया के बारे में समझते हो, science, technology, history, geography, language, ये सब चीजें सीखते हो और मैथमेटिक्स, अपने आप को स्किल्ड भी बनाते हो प्रोफेशनली भी और सोशली कैसे बिहेव करना, ये सब फॉर्मल एजुकेशन है। इनफॉर्मल एजुकेशन जो पेरेंट्स, फैमिली और आपकी जो कम्युनिटी, जो मंदिर है, यहाँ से जो बच्चे सीखते हैं कि आपको कैसा बिहेवियर करना चाहिए, आपका बड़ों के प्रति कैसे रवैया हो, जानवरों के प्रति जो एक होता है एक दूसरे के प्रति हमारा व्यवहार कैसा हो, ये सब चीजें जो होता है ये इनफॉर्मल एजुकेशन होता है। क्या मानना चाहिए, क्या नहीं मानना चाहिए, बचपन से बच्चों को क्या-क्या चीजें सिखाने की जरूरत है। जैसे बच्चों को शुरू से ही, जैसे स्वामी जी लिखते हैं, भूत प्रेत डायन चुड़ैल के बारे में क्लियर कर देना चाहिए कि ये सारे फिक्शन है, ये सारे झूठ है, ये एंटरटेनमेंट करने के लिए जानना है तो जानो, पर ये सच नहीं है। जब बचपन से ही बच्चे के दिमाग में ये सब डालोगे तभी बड़े होने पर वो कॉन्फिडेंट होंगे और फियरलेस होंगे। नहीं तो आगे जा करके कितने भी वो पढ़ लिख ले कि भूत प्रेत फॉल्स होता है, तो भी उनके अंदर वो डर तो जम ही जाएगा। इसी तरह जैसे स्वामी जी लिखेंगे आगे जा करके कि आप अपने से बड़ों को रेस्पेक्ट करना गुरुजनों का, पर ये भी बच्चों को सिखाना है अपने से बड़ों को रेस्पेक्ट करना, पर जो उनके द्वारा अच्छी बातें कही जाएं वो सीखना, जो बुरी बातें कही जाएं या बुरी बातें वो करते हो उसको नहीं सीखना। तैत्तिरीय Upanishad की मैसेज है, है ना। यानि अस्माकं सुचरितानि तानि त्वयोपास्यानि नो इतराणि। ये शिष्य है, स्टूडेंट, हमारे जो अच्छे बातें हैं वो तुम सीखना, हमारे में भी कोई बुरी बातें हो सकता है वो ना सीखना।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।